बहतरीन और स्वादिश रेसिपीज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हाई एवरिवन सास पभू रेसिपीज में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं एक हिटराबाद की फेमस दिश वो है मैजिस्टिक चिकन तो चलिए मैजिस्टिक चिकन बनाने के लिए हमने यहां आदा किलो बोनलेस चिकन ली है से हमने इस तरह लंबे-लंबे पीसिस में कट करके लिया हुआ है साथ ही हमें चाहिए वन टेबल स्पून अदरक लहसुन की पेस्ट बारीक कटा हुआ दहसुन, बारीक कटा हुआ, अद्रक, लंबी कटी हुई, चार से पाच हरी मिर्च, कुछ कड़ी पत्ते चाहिए हमें, यानि की करी लीज, फ्रेश, बारीक कटा हुआ, धनिया, तीन टेबल स्पून, कॉन फ्लार, तीन टेबल स्पून, मैदा, एक कटोरी, धही लिया है हमने वन टी स्पून, काली मिर्च पाउडर, टू टी स्पून, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर लेंगे हम, वन टी स्पून, जीरा पाउडर, वन टी स्पून, नमक, स्वाद अनुसार, और वन टी स्पून, हल्दिली है हमने, साती साथ हमें चाहिए, वन टी स्पून, स तो चलिए शुरू करते हैं हमारी रेसिपी, अब सबसे पहले हम एक बॉल में सभी मसालों को मिक्स कर लेंगे और फिर हमारी चिकन को उसमें आड करेंगे, तो सबसे पहले हम लेंगे आदरप और नहसुन की पेस्ट, तकरीबन दो टेबल स्पून दही और हमें चलिए, कॉन फ्लार, और मैदा, और इसमें अब हम एड करेंगे, रेड चिली पाउडर, हाफ टी स्पून खल्दी, और काली मिर्च पाउडर, और स्वाज अनुसार, नमक, अब इन सभी चीजों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, थोड़ा पानी का इस्तेमाल करते हुए, हमें इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेना है, और अब हम यह हमारा जो मसाला है, इसे हम चिकन में आड करेंगे, और चिकन को अच्छे से कोट कर लेंगे, अब हम हमारी चिकन को आदे गंटे के लिए रेफ्रीजरेट करेंगे, ताकि यह अच्छे से मारिनेड हो जाए, कम से कम आदा गंटा तो आपको इसे रेफ्रीजरेट करना है, अब चाहें तो 2 घंटे तक मारिनेड के लिए रख सकते हैं हमारी चिकन अच्छे से मारिनेट हो गई है और हमारा तेल भी गरम हो चुका है तो अब हम इसे डीप फ्राइ करेंगे हमारी चिकन को अच्छे से फ्राइ कर देना है अब डीप फ्राइ कर रही है तो में हमारे चिकन को अच्छे से पका लेना है अच्छे से इसे प्राइ कर लेना है आप देख सकते हैं कि तरह इसे गोल्ड कलर आ चुका है हमारे चिकन अब अच्छे से अब इसे हम पिशु पेपर पर निकालेंगे, इसी तरह हमें हमारी पूरी चिकन को अच्छे से प्राइ कर लेना है, अब बारी है हमारी चिकन को तड़का लगाने की, तो सबसे पहले हमने यहाँ तेल ले लिया है, तेल को अच्छे से गरम कर लिया है, अब इसमें जाएगा बारी कटा हुआ अज़क और बारी कटा हुआ लेट्विट इसे हमें अच्छे से अच्छे से प्राई करना है लप्तकी ए गोल्डन ब्राउन ना हो जाए अब इसमें जाएगी लंबी कटी हुई अधि मिल्च और चैनलीच लिप्छे से स्वाटे कर लेंगे हम बाराई के में हम आइस, कहां कहां को तर्मेंगे आपाओ इसमेज राइगे हमारे मासाले जन्या पौडर जीरा पौडर प्रड़ जीर पौडर प्रड़ और नमक इसे स्वाथे कर लेंगे अच्छे से और अब इसमेज हम आइड करेंगे चिली सॉस और सुया सॉस इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हमें इसे अच्छे से पकने देना है अब हम इसमें आड करेंगे हमारी फ्राइ की हुए चिकन अब हमें हमारी चिकन को अच्छे से इन मसालों में मिक्स कर लेंगे अब इसमें हम आड करेंगे फ्रेश हराणिया सिर्चे से मिक्स कर लेंगे और इक दो मिनिट के लिए हम हमारी चिकन को ढखके सिन कैस पर रख देंगे अब यह हमारी मैजिस्टिक चिकन तयार है इसे हमने ढखके रखा हुआ था ताकि जो मसालों का पूरा फ्लेवर हमारी चिकन में भी आ जाए तो चलिए अब इसे हम सर्फ करेंगे यह हमारी मैजिस्टिक चिकन अब तयार है आप इसे ऐस स्टार्टर खा सकते है आप हमारे चैनल को लाइप कीचिए लेग, शेर कीचिए और सुब्स्क्राइब कीचिए और पिंग एक वाचिए